दोस्तों, भारतवर्ष दुनिया के सबसे बड़ी पाँच अर्थव्यवस्था वाले देशों में शामिल हो चुका है और मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो बहुत जल्द हम टॉप थ्री हायर जीडीपी वाले देश में शामिल होने जा रहे हैं। और अगर आप मीडिया को देखेंगे तो इस प्रकार से सेलिब्रेट किया जा रहा है कि एज ए इंडियन ये हमारे लिए गर्व की बात है। नो डाउट ये हमारे लिए गर्व की बात है, लेकिन किस प्रकार से आधे अधूरे सच्चाई दिखा करके आपको आपके एक्चुअल मुद्दों से अलग किया जाता है और क्यों ये ऐसा होता है? क्योंकि हमारे देश में फाइनेंशियल अवेयरनेस की बहुत ज्यादा कमी है। एक रिपोर्ट के अनुसार अगर इंडिया में कोई एक ऐसा व्यक्ति है जो कि पच्चीस हजार या फिर इससे ज्यादा एक महीने में कमा रहा है तो वह इंडिया के कमाने वाले टॉप टेन लोगों में शामिल हो जाता है। सोच रहे हैं आप कितनी ज्यादा यहाँ पर अगर आप पच्चीस हजार कमा रहे हैं तो भारतवर्ष में उस दस प्रतिशत लोगों में शामिल है जो कि सबसे ज्यादा कमा रहे हैं। अब किस प्रकार से मीडिया के द्वारा आपको आधी अधूरी सच्चाई बताई जाती है, इसका एक उदाहरण समझिए। मान लीजिए कि दो परिवार है, एक परिवार में जिसमें बीस लोग हैं और दूसरा परिवार जिसमें सिर्फ पांच लोग हैं। बीस लोग जिस परिवार में है उसमें ज्यादा हर चीज की खपत होगी, जैसे अनाज भी ज्यादा लगेगा हर चीज का, यानी कि वहां पर ज्यादा अगर आप देखेंगे खर्चे होंगे साल भर में। और जहां पांच परिवार हैं किसी सदस्य, पांच सदस्य हैं किसी परिवार में, तो वहां पर खर्चे कम होंगे। यानी खर्चे को आप कैसे समझ सकते हैं? प्रोडक्शन से समझ सकते हैं, क्योंकि प्रोड्यूस होगा तभी तो वहां पर उसको उपभोग किया जाएगा, ठीक है। तो वहां पर अगर आप देखेंगे तो एक साल में जो उस बीस सदस्य वाले परिवार में प्रोडक्शन हो रहा है वह ज्यादा हो रहा है, और एक देश के एक भौगोलिक क्षेत्र में एक फाइनेंशियल ईयर में जो भी प्रोडक्शन होता है उसका एक्युमुलेट रूप ही तो जीडीपी बोलते हैं, यानी जिसे आप मोटा मोटी अर्थव्यवस्था के तौर पर समझ रहे हैं। यानी कि भारत की जनसंख्या आप देखिए और अन्य देशों की जनसंख्या देखिए, तो जाहिर सी बात है जब यहां पर ज्यादा लोग हैं तो ज्यादा प्रोडक्शन होगा, ज्यादा यहां पर खपत होगा, तो इसके वजह से अर्थव्यवस्था बढ़ना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और ये कोई ऐसा चमत्कार नहीं हो गया कि ये सेलिब्रेट किया जाए। ये चीजें बट नेचुरल है कि होंगी ही होंगी, क्योंकि यहां पर जनसंख्या ज्यादा है, प्रोडक्शन ज्यादा है। अब हमें क्या देखना है? अब देखिए पांच सदस्य वाले परिवार जो थे वहां पर चूंकि खपत ज्यादा है, इस वजह से प्रोडक्शन भी कम होगा, तो वहां पर उसका जीडीपी कम है। लेकिन अगर बीस परिवार वाला सदस्य जो है, ध्यान से समझिएगा, बीस सदस्य वाला जो परिवार है, अगर उसके परिवार की मंथली इनकम अगर एक हजार रुपए है तो एक हजार डिवाइडेड बाई अगर हम लोग बीस करते हैं तो कितना आएगा? पचास रुपए। यानी एक सदस्य पर सिर्फ पचास रुपए ही हो रहे हैं। लेकिन अगर वहीं पांच सदस्य वाला परिवार है, अगर, अगर महीने का वो एक हजार कमा रहा है तो एक हजार डिवाइडेड बाई पांच करेंगे तो वहां पर दो सौ रुपए आएगा। अब आप देखिए कि इस प्रकार से पर कैपिटा इनकम कैलकुलेट किया जाता है, यानी टोटल देश की जो जीडीपी है उसमें टोटल जनसंख्या से जब भाग दे देते हैं तो एक व्यक्ति की औसत इनकम कितनी है, इसे पर कैपिटा इनकम बोला जाता है। इंडिया में पर कैपिटा इनकम ऐसे बहुत सारे देश जो जिनकी अर्थव्यवस्था हमसे छोटी है उससे भी हम लोग पर कैपिटा इनकम के मामले में कम है। तो आप सोचिए कि जिस प्रकार से आपको केवल अर्थव्यवस्था के नाम पर केवल घुट्टी पिलाई जा रही है? क्या आपके पर्सनल लाइफ में कोई चेंजेज आ रहे हैं? नहीं आ रहे हैं। ये सारी चीजें हम लोग इस तरीके से एक्सेप्ट कर लेते हैं क्योंकि हमारे अंदर फाइनेंशियल अवेयरनेस की कमी है। आज फाइनेंशियल अवेयरनेस पर इंडिया में बहुत ज्यादा बात ही नहीं होती है, जबकि इसे मैं तो ये कहता हूं कि आठवीं नौवीं से ही प्रत्येक कक्षा में इसको पढ़ाया जाना चाहिए, एज ए सिलेबस में इसको इंक्लूड कर देना चाहिए, क्योंकि यहां पर लोग 60 साल तक अपने रिटायरमेंट तक कमाते रहते हैं, लेकिन सही से इन्वेस्टमेंट स्कीम्स के बारे में ना पता होने की वजह से या फिर फाइनेंशियली अवेयर ना होने की वजह से वह पूरी जिंदगी कमाने के बावजूद भी लास्ट में उनको बहुत ज्यादा फाइनेंशियली दिक्कत का सामना करना पड़ता है। हमें फाइनेंशियल अवेयर होते हुए जल्द से जल्द financial freedom पाने के लिए हमारा एक लक्ष्य होना चाहिए, इसलिए क्योंकि 60 साल के बाद हम ये सोचेंगे कि हमारा बेटा बड़ा हो जाएगा, हमारी बेटी बड़ी हो जाएगी और उसके बाद से वो हमारा जिम्मेदारी उठाने लगेंगे, तो हम कहीं ना कहीं डिपेंडेंट कर रहे हैं अपने आप को अपने आने वाले पुश्त पर। जबकि एज ए इंडिविजुअल हमारा financial freedom होना चाहिए, मतलब कि हम किसी पर भी डिपेंड ना रहें। ये बहुत अच्छी बात है, हम ऐसे संस्कार दें अपने बच्चों को ताकि वो हमारे लिए हर वो काम करे जो कि एक बेटे को करना चाहिए, एक बेटी को करना चाहिए। लेकिन एज ए इंडिविजुअल हमारे लिए ये भी जरूरी है कि हम किसी पर फाइनेंशियल डिपेंडेंट क्यों रहें। जब 60 साल के हो जाएंगे या फिर उससे बाद के जब हमारी एज बढ़ेगी तो जाहिर सी बात है नो डाउट हमारा शरीर ढलेगा और हम आ, हमारे बेटे पर या फिर बेटी पर जरूर डिपेंडेंट रहेंगे, लेकिन उस चीज के लिए रहेंगे जो कि हमारा शरीर हमारा साथ नहीं दे रहा है और वो सबके साथ होगा। लेकिन हम अगर आज सही डिसीजन लें तो हम financial freedom हो सकते हैं, हम कम से कम अपने बेटे बेटी पर पैसे के लिए डिपेंडेंट नहीं रहेंगे। तो financial freedom हर व्यक्ति के लाइफ के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसकी प्लानिंग मुझे लगता है कि 10 साल का जब बच्चा है तभी से शुरू कर देना चाहिए और इसके लिए जरूरी है कि उसके सिलेबस में ये चीजें इंक्लूड की जाए। भारतवर्ष में सिलेबस अगर आप देखेंगे तो रटा रटाया चीजें पढ़ाई जाती है जिसको बदलने की जरूरत है, क्योंकि हम लोग जीडीपी, अर्थव्यवस्था और इसी चीजों में उलझे रहते हैं। मीडिया हमें इस प्रकार से घुमाता है कि हम पता नहीं क्या ही अचीव कर लिए हैं। इस वजह से आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो मात्र सौ रुपए के इन्वेस्टमेंट करने से जब आपकी एज साठ साल होगी, यानी जब आप रिटायर हो रहे होंगे, केवल सौ रुपए हर महीने आपको इन्वेस्ट करना है और आप करोड़पति बन जाएंगे। अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अब आप कहेंगे कि सौ रुपए हम कैसे बचा सकते हैं एक स्टूडेंट लाइफ में। नो डाउट सौ रुपया बहुत बड़ी चीज नहीं है आज की डेट में। अगर एक दिन का देखेंगे तो एक दिन का साढ़े तीन रुपए से भी कम आपका बैठ रहा है। अगर आप एक दिन चाय भी पीने जाते हैं तो आज सात रुपए का चाय अगर बहुत सस्ते में पीते हैं या फिर दस रुपए से कम शायद ही आपको कहीं पर देखने को मिलेगा। तो और स्टूडेंट लाइफ में कोई बहुत ज़्यादा अगर आप देखेंगे तो आ, कुछ भटक जाते हैं रास्ते से, इधर उधर स्मोकिंग और ये सारी चीज़ें करने लगते हैं, तो एक अगर उसका प्राइस देखेंगे तो 10-12 रुपये पड़ जाता है। तो ये बहुत आराम से आप सौ रुपये बचा सकते हैं। स्टूडेंट लाइफ में अगर आप एक कोचिंग पकड़ लेंगे तो उससे भी आपको कुछ अर्निंग हो जाएगी। आपको आपके पॉकेट खर्च के लिए जो आपके माता पिता के द्वारा पैसे दिए जा रहे हैं उसमें से बड़े आराम से आप सौ रुपये बचा सकते हैं। सिर्फ सौ रुपये आपको बचाना है और सौ रुपये इन्वेस्ट करते हैं, यकीन मानिए साठ साल की एज में आपके पास करोड़ों रुपए से भी ज्यादा की इनकम आप जनरेट कर चुके होंगे। और ये सारी चीजें हम केवल बातों से नहीं बल्कि मैथमेटिकल कैलकुलेशन के माध्यम से भी समझेंगे। चलिए चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर। दोस्तों, अगर आप ये सोच रहे हैं कि बैंक में पैसा रख करके, एफडी करा करके, आरडी करा करके, पीपीएफ में पैसा रख करके आप करोड़पति बन जाएंगे, तो ये बहुत मुश्किल है। नामुमकिन तो नहीं कह सकते, लेकिन बहुत मुश्किल है। इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो हमें रेट ऑफ रिटर्न ऑफर किया जाता है सात प्रतिशत, छः प्रतिशत, पाँच प्रतिशत, जबकि आप इन्फ्लेशन देखेंगे तो वो छः प्रतिशत है, यानी हर साल महंगाई छः प्रतिशत की दर से बढ़ती जा रही है। तो जितने दर से आपका पैसा ग्रो कर रहा है उतना तो महंगाई हर साल बढ़ जा रही है। तो एक्चुअल में आप देखेंगे जब हम इन्फ्लेशन को एडजस्ट करते हैं तो हमारा पैसा एक्चुअली में ग्रो ही नहीं हो रहा है। वो भले ही आपको न्यूमेरिक डिजिट में आपको बढ़ा हुआ देखने को मिलेगा, लेकिन चूंकि इन्फ्लेशन छः प्रतिशत के दर से बढ़ा है, इसलिए एक्चुअल में जब उसको आप एडजस्ट करते हैं तो हमारा पैसा ग्रो ही नहीं कर रहा है। इस वजह से हमारी मजबूरी है कि हम किसी ऐसे इंस्ट्रूमेंट में अपने इन्वेस्टमेंट को करें ताकि लॉन्ग टर्म में हमें इन्फ्लेशन का डबल एटलीस्ट हमें रिटर्न कमा करके दे, ताकि छः प्रतिशत जब हम इन्फ्लेशन को एडजस्ट भी कर देंगे तो भी एटलीस्ट छः प्रतिशत सात प्रतिशत से हमारा पैसा एक्चुअली ग्रो तो करे। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा mutual fund में, क्योंकि mutual fund ही एक तरीके से आप आ, समझ सकते हैं कि जो देश की अर्थव्यवस्था जिस कंपनियों के माध्यम से रिप्रेजेंट हो रही है, क्योंकि शेयर मार्केट में एनएसई बीएसई में जो भी कंपनियां लिस्टेज लिस्टेड हैं उन कंपनियों के परफॉर्मेंस के हिसाब से ही भारत की इकोनॉमी डिसाइड होती है। अब यहाँ पर जो कंपनियां लिस्टेड हैं ऊपर से लेकर के सौ तक की कंपनियां को large company large cap company कहते हैं, जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन बीस हज़ार करोड़ से ऊपर होता है। पाँच हज़ार से लेकर के और बीस हज़ार मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनी को मिड कैप कंपनी कहते हैं। और ऐसी कंपनियों का जो लिस्टिंग सीरियल नंबर है वो एक सौ एक से लेकर के दो सौ पचास तक का है, यानी कि डेढ़ सौ कंपनियां मिड कैप कंपनी जानी जाती हैं। और दो सौ इक्यावन से ऊपर की जितनी भी कंपनियां लिस्टेड हैं जिनका जो फंड साइज है वह पाँच हज़ार करोड़ से नीचे है, उसे स्मॉल कैप की कंपनी कहा जाता है। अब चूंकि इन कंपनियों में आप mutual fund के माध्यम से पैसे इन्वेस्ट करते हैं, आपके बिहाफ पर एएमसी पैसा इन्वेस्ट कर रहा है, तो जिस प्रकार से ये ग्रो करेंगे उसी प्रकार से आपका पैसा भी ग्रो करेगा।
अब लॉन्ग टर्म में आप देखेंगे तो भारत की इकोनॉमी बहुत अच्छा कर रही है इस समय, और उस परिप्रेक्ष्य में देखेंगे कि जब कंपनियाँ अच्छा करेंगी तभी तो भारत की इकोनॉमी अच्छा करेगी, क्योंकि जिस प्रकार से प्रोडक्शन होगा पूरे देश भर में अलग-अलग कंपनियों के माध्यम से, उसी प्रोडक्शन को मिला करके जो उसका एक्चुअल कॉस्ट होता है उसी ही तो जीडीपी बोलते हैं। यानी कि कंपनियों का जिस प्रकार से परफॉर्मेंस रहेगा उसी प्रकार से इंडी-, इंडिया की जीडीपी भी बढ़ेगी। तो जब इंडिया की जीडीपी पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हो गई है और आने वाले समय में तीसरी अर्थव्यवस्था बनने जा रही है, इसका मतलब ये होगा कि जो कंपनियां हैं हमारे देश में वो अच्छा करेंगी, अच्छा प्रोडक्शन करेंगी, तभी तो पॉसिबल हो पाएगा। तो जब ये कंपनियां अच्छा कर रही हैं तो इनके ग्रोथ होने की भी संभावना ज़्यादा है। तो इसलिए इंडिया में अगर आप इस समय mutual fund में पैसा लगा रहे हैं तो यकीन मानिए आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा बेनिफिट देखने को मिल सकता है। Mutual fund के माध्यम से आप इन कंपनियों में डायरेक्टली पैसा लगा सकते हैं, ठीक है। तो मैं मान ले रहा हूं कि मैं SIP के माध्यम से इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूं, यानी कि पर मंथ छोटा-छोटा अमाउंट यहां पर मैं इन्वेस्ट करूंगा। देखिए आप स्क्रीन पर SIP कैलकुलेटर देख पा रहे होंगे। SIP एक्चुअली में mutual fund में आप कैसे इन्वेस्ट करने जा रहे हैं उसका एक माध्यम है कि आप मंथली सिस्टमेटिकली इन्वेस्ट करेंगे। इसका नाम ही है सिस्टमेटिकली इन्वेस्टमेंट प्लान, यानी कि हर महीने में एक फिक्स अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट से कटेगा और वो एएमसी को पेमेंट होगा और एएमसी अपने पोर्टफोलियो के हिसाब से कंपनीज के शेयर खरीदने में पैसा इन्वेस्ट कर देगी, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैं मंथली सिर्फ सौ रुपया इन्वेस्ट करने जा रहा हूँ, सिर्फ सौ रुपया, जैसा कि मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था। और मान लीजिए कि मैं एक स्टूडेंट हूँ और मेरी एज इस समय बीस साल है, ठीक है। मान लीजिए कि मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ या फिर कुछ भी पढ़ाई कर रहा हूँ और बीस साल है, तो बीस साल में जब व्यक्ति की एज होती है तो अपने आसपास कोचिंग पढ़ा करके या फिर पॉकेट खर्च जो हमें मिल रहा है घर, घर के परिवार से, तो उसमें से एटलीस्ट हम सौ रुपये तो आराम से बचा ही सकते हैं, ठीक है। मैं बीस साल मान रहा हूँ और हमें ये पैसे ज़रूरत पड़ेंगे जब हमारी रिटायरमेंट होगी। और मैं ये ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि बहुत बड़ा अमाउंट आपको देना है, सिर्फ सौ रुपये देना है। देखिए फाइनेंशियल अवेयरनेस, बहुत लोग यहाँ पर ये कहेंगे कि यार अभी तो हमारी लाइफ शुरू हुई है, अभी तो हमें खेलने खाने की उम्र है, अभी हमें पैसे बचा के क्या करना है। यही छोटी-छोटी डिसीजन आपको बाद में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। और आज आपकी एज भले तीस बीस साल है, जब आप तीस साल के होंगे, चालीस साल के होंगे, उस समय आपको एहसास होने लगता है कि यार मैंने अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी स्टार्टिंग में क्यों नहीं स्टार्ट कर दी। बहुत सारे लोग आज के डेट में जो चालीस साल के, पैंतालीस साल के, पचास साल के हो चुके हैं, वो पछताते हैं इस बात को लेकर के कि हमें पहले इन सभी चीज़ों के बारे में पता रहता, फाइनेंशियल अवेयरनेस रहता, तो बड़े आराम से हम सौ रुपये बचा सकते थे, लेकिन उस चीज़ को हमने इन्वेस्ट नहीं किया, बल्कि फालतू के शौक पूरे करने में, फालतू के खर्चों में हमने इसे उड़ा दिया। और अगर यही सौ रुपया हम हर महीने जमा किए जाते तो आज हम करोड़ों के मालिक होते। मैं मान रहा हूं कि मेरी एज मान लीजिए इस समय बीस साल है और मुझे साठ साल में पैसे चाहिए, यानी कि हमारे पास चालीस साल का समय है। चालीस साल के लिए मैं यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूँ, ठीक है। अब लॉन्ग टर्म की अगर हम लोग बात कर रहे हैं, यहाँ पर चालीस साल की बात कर रहे हैं, तो चालीस साल में देखिए अगर आप लार्ज कैप की तरफ जाएंगे तो पिछले हिस्टोरिकल डेटा को अगर आप उठा करके देखेंगे तो 15% से ऊपर बड़े आराम से आपको रिटर्न देखने को मिल जाता है। हालांकि ये सारी चीज़ें आपको रिटर्न फॉर्म में नहीं दी जाएंगी, आपको नहीं बताया जाएगा कि आपको कितना रिटर्न मिलेगा। जिस प्रकार से आप एफडी में करवाते हैं, पैसे इन्वेस्ट कराते हैं, तो उसमें आपको रिटर्न फॉर्म में दिया जाता है कि आपको इतना प्रतिशत रेट ऑफ रिटर्न दिया जाएगा। mutual fund में या फिर शेयर मार्केट में आपको रिटर्न फॉर्म में नहीं दिया जाता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में इतना मिलने की संभावना रहती है। लार्ज कैप में अगर हम लोग बात करें, पिछले आप हिस्टोरिकल डेटा उठा करके देखेंगे तो 15% से ज़्यादा ही रिटर्न देखने को मिला है। अगर आप 15-20 साल का रिकॉर्ड उठा करके देखेंगे। मिड कैप की तरफ अगर आप जाते हैं तो 20% के आसपास रिटर्न देखने को मिलता है। और स्मॉल कैप में तो बहुत सारी ऐसी स्मॉल कैप है जो बाईस बाईस, तेईस तेईस, चौबीस, पच्चीस प्रतिशत तक रिटर्न दी है पिछले 20 सालों में, 15 सालों में। तो अगर हम लोग एक ऐसा पोर्टफोलियो बनाते हैं जिसमें हम लार्ज कैप भी रख रहे हैं, मिड कैप भी रख रहे हैं और स्मॉल कैप भी रख रहे हैं, तो एवरेज करके अगर मान लीजिए हमें 19% का भी एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न मिला, तो इसके बाद से मैं कैलकुलेट करता हूं कि 40 साल तक मैं 100 रुपया सिर्फ जमा कर रहा हूं तो मेरा कितना पैसा एक्यूमुलेट होगा। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे हमें 40 साल बाद एक करोड़ बीस लाख बहत्तर हज़ार रुपये मिल चुका होगा। ध्यान दीजिएगा, हमारा जो पैसा जनरेट आ, आ, हमने इन्वेस्ट किया वो सिर्फ किया था अड़तालीस हज़ार रुपया। चालीस साल में सौ सौ रुपया महीने दे करके हमने सिर्फ अड़तालीस हज़ार रुपया जमा किया और इस अड़तालीस हज़ार की जो वैल्यू हो जाएगी एक करोड़ बीस लाख के आसपास हो जाएगी। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और यहाँ से अभी चूंकि मैंने इन्फ्लेशन को एडजस्ट नहीं किया है, मतलब कि ये जो हमारा वैल्यू मिल रहा है वो वैल्यू ऐसा वैल्यू है जो कि आज के 40 साल बाद ये न्यूमेरिक डिजिट तो दिखेगा, लेकिन चूंकि हर साल महंगाई बढ़ती जा रही है और इस एक करोड़ बीस लाख का आज के डेट में क्या वैल्यू रहेगा, कहने का मतलब जैसे हर साल आपका पैसा 6% इन्फ्लेशन की वजह से घटता जा रहा है या फिर वस्तु का दाम 6% के हिसाब से बढ़ता जा रहा है, यानी कि जो आज आप जिस पैसे की वैल्यू देख रहे हैं आज से 20 साल बाद ये पैसे की वैल्यू जो होगी वो क्या होगी, घट चुकी होगी। परचेजिंग पावर क्या हो चुका होगा, घट चुका होगा। यानी उस समय सामान खरीदने के लिए आपको ज़्यादा पैसे की जरूरत पड़ेगी। या फिर अगर आप फ्यूचर की बात कर रहे हैं, जैसे ये जो पैसा हमें है वो 40 साल बाद मिलेगा, तो आज के डेट में इसका एक्चुअल वैल्यू कितना होगा, इसके लिए हमें इन्फ्लेशन को एडजस्ट करना होगा। तो मैं यहाँ पर इन्फ्लेशन को एडजस्ट कर देता हूँ, यस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं यस पर क्लिक करके अब कैलकुलेट करता हूँ तो अब देखिए आपके पास जो आ, हमारा एक करोड़ बीस लाख हो रहा था उसका इन्फ्लेशन एडजस्ट करने के बाद से वैल्यू हो जाएगा सोलह लाख पैंतीस हज़ार चार सौ चौंतीस रुपया। यानी आपने इन चालीस वर्षों में सिर्फ अड़तालीस हज़ार रुपया दिया और आपको सोलह लाख पैंतीस हज़ार चार सौ चौंतीस रुपया मिल जाएगा। आज के डेट के हिसाब से ये वैल्यू है।
तो भी आप सोचिए कि सिर्फ सौ रुपया आप दे रहे हैं और चालीस साल बाद आपको पैसा मिलेगा एक करोड़ बीस लाख, और उस एक करोड़ बीस लाख का जब आप इन्फ्लेशन एडजस्ट करेंगे तो लगभग सोलह लाख, साढ़े सोलह लाख के आसपास हो रहा है। तो ये चीज़ें आपको आज ही से करनी चाहिए। आप सौ रुपया इन्वेस्ट करके इस प्रकार से SIP करके भूल जाइए। आप सोच लीजिए कि मैं सौ रुपये का महीने में खर्च कर दे रहा हूँ, कहीं पर चॉकलेट खा ले रहा हूँ, कहीं पर चाय पी ले रहा हूँ, कहीं पर समोसा खा ले रहा हूँ, दोस्तों के साथ कहीं पार्टी के ले रहा हूँ। आज क्या ये सौ रुपये का कंट्रीब्यूशन जो है, जब आप साठ साल के होंगे, रिटायर हो रहे होंगे, तो उस समय आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। और फाइनेंशियल अवेयरनेस अगर आप रखेंगे, यकीन मानिए आप फाइनेंशियली फ्री रहते हैं तो आपके पास पचासों आइडिया आएंगे कि कैसे मैं लाइफ में और आगे ग्रोथ कर सकता हूँ। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि हम जब आ, कुछ कमाने लगते हैं थोड़ा बहुत, तो हमारे ऊपर परिवार की जिम्मेदारी आ जाती है, शादी हो जाती है, बच्चों की जिम्मेदारी आ जाती है, तो हम अपने पैसे को किस प्रकार से ग्रो करें इसके लिए हमें टाइम ही नहीं मिलता। हमारा पूरा टाइम इस प्रकार से चल जाता है कि हम कैसे दो वक्त की रोटी जुटाएं, उसके लिए क्या नौकरी करें, क्या कैसे करें। आज तो बेरोजगारी भी इतनी ज़्यादा है कि लोग उसी में परेशान रहते हैं कि कम से कम दो समय का खाना का चल जाए वही बहुत बड़ी बात है। तो उसके लिए आज ही से आपको प्लान करना होगा। आज हम लोग सोचते हैं कि आज हम करके क्या करेंगे, अभी तो हमारी खेलने खे, खाने की उम्र है। नहीं, यही खेलने खाने की उम्र में जो हम लोग गलतियां करते हैं जिसकी वजह से हम वेल्थ क्रिएट नहीं कर पाते हैं। आज से सिर्फ सौ सौ रुपये बचाना शुरू करिए। यकीन मानिए जब आपकी एज साठ साल होगी तब आप करोड़ रुपए के मालिक होंगे। इन्फ्लेशन एडजस्ट कर भी लिया जाए तो भी आप साढ़े सोलह लाख के मालिक होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।